बारिश के मौसम में हमारे जो किचन के सिंक होते हैं, ये बहुत ही जल्दी गंदे हो जाते हैं। इनमें एक अजीब सी स्मेल आने लगती है जो किसी को पसंद नहीं होती, साथ ही अलग अलग तरह के कीड़े मकोड़े भी निकल आने लगते हैं। चलिए आज मैं आपको बताती हूँ इसको साफ़ करने का एक ज़बरदस्त तरीका जिससे आपकी ये सारी प्रॉब्लम्स एक ही बार में सॉल्व हो जाएंगी। इसके लिए आप एक बर्तन में करीब डेढ़ से दो लीटर पानी लीजिए, उसे पूरा उबालिए और फिर इसमें चार चम्मच नमक डालकर इसे अच्छे से मिला लीजिए। अब ये उबलता हुआ पानी हमें धीरे धीरे करके सिंक में पूरा डाल देना है। नमक के गर्म पानी से गंदी स्मेल भी निकल जाती है, साथ ही साथ कीड़े मकोड़े भी नहीं आते। दो तीन दिन में एक बार ये स्टेप कर लीजिए, आपका सिंक बिल्कुल साफ रहेगा। इसके बाद हमने लगाया है ये स्ट्रेनर। खाने का कचरा अंदर नाली में जाने से बाहर ही रोक देता है ये। सुपरमार्केट में ये ऑनलाइन आराम से मिल जाएगा आपको। लास्ट में रखी है दो कपूर की गोलियां कीड़े मकोड़े भगाने के लिए। ट्राई कीजिएगा।